हेलो दोस्तों तो मैंने ना प्रीवियस वीडियो में ये वीडियो बनाई थी कि जो जियो का 395 वाला प्लान है वो आप कैसे रिचार्ज कर सकते हो। तो गाइस यहाँ पर ना मतलब मैंने आपको बताया था कि आप किस तरह से वेबसाइट पर जाकर ऑटो पे के थ्रू 395 का प्लान एक्टिवेट करवा सकते हो। लेकिन दोस्तों यहाँ पर ना मेरे को डाउट हुआ इस बात पर कि जब तीन जुलाई से प्लान चेंज हो जाएंगे तो क्या उसके बाद जब ऑटो पे से रिचार्ज ये वाला करना होगा 395 वाला, तो क्या होएगा या नहीं होएगा, तो इसके बारे में किसी के पास क्लियर आंसर है ही नहीं। लेकिन दोस्तों मैंने कुछ फाइंड आउट किया है। अब दोस्तों यहाँ पर एक इंटरनेट यूज़र ने यहाँ पर उन्होंने ये कंप्लेन कर रखी है कि उन्होंने ऑटो पे करवाया था 329 वाला रिचार्ज, लेकिन उनका जो रिचार्ज था वो चेंज हो गया ऑटोमेटिकली टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ से। अब दोस्तों यहाँ पर मैंने जो बताया ना आपको कि थ्री नाइन्टी फाइव वाला ऑटो पे, तो गाइस मैंने इसलिए बताया कि मैं पहले ना सोनी लिव की मेंबरशिप ले रखी थी मैंने 399 का वन ईयर वाला प्लान। तो गाइस मैंने ना वो ऑटो पे पे डाला हुआ था और काफ़ी सालों तक मेरा वो 399 वाला प्लान ना एक्टिवेट हो जाता था। और बाद में मैंने देखा कि वो जो 399 वन ईयर वाला प्लान था ना वो बहुत पहले ही डीएक्टिवेट हो चुका था वेबसाइट से, लेकिन फिर भी मेरे को वो 399 का मिल रहा था और मैंने गलती से वो 399 का जो मेरा पेटीएम ऐप में था ऑटो पे वो मैंने कैंसिल कर दिया था। और बाद में मैंने देखा कि वो जो 399 वाला प्लान है वो वेबसाइट से तो बहुत पहले ही डिसकंटिन्यू हो चुका है और फिर मेरे को अफसोस हुआ कि मैंने क्यों वो ऑटो पे कैंसिल किया। लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो जियो की हिस्ट्री रही है वो इस तरह की नहीं रही है कि उन्होंने जितना भी ऑटो पे सब्सक्राइब करवाया वो उस पर चले, वो चेंज भी कर सकते हैं। जबकि मेरा पास्ट एक्सपीरियंस सोनी लिव के साथ ऐसा था कि उन्होंने 399 में वन ईयर का प्लान जो है मेरा एक्टिवेट किया था। ऐसे में दोस्तों यहाँ पर काफ़ी सारे लोगों के साथ पहले यही हुआ है कि उन्होंने ऑटो पे का जो प्लान था वो बाद में कैंसिल कर दिया जब उन्होंने उनके प्लान चेंज हो गए। तो हाँ गाइस, यहाँ पर अगर आप ऑटो पे कर रहे हो तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी पड़ेगी कि शायद हो सकता है कि 395 वाला प्लान हो जाए आपका रिचार्ज, या हो सकता है कि ना भी हो। तो हाँ गाइस, बस आपको ये इन्फॉर्मेशन देनी थी। तो अगर आपको वीडियो पसंद है दोस्तों लाइक ज़रूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।